अगर आपके पास चाहे टू व्हीलर है चाहे फोर व्हीलर है, गाड़ी है, तो ये खबर आपके लिए बहुत ही जरूरी है, क्योंकि ई चलानिंग का जो दौर आने वाले समय में चल रहा है और इस वक्त भी चल रहा है, अगर आप कोई वायलेशन करोगे तो आपकी जो गाड़ी जो है उसका फोटो ले लिया जाएगा, उसके बाद जो ऑनलाइन चलान जो है आपके नंबर पे आ जाएगा या आपके घर पे आ जाएगा। आज एक ऐसा ही वाकया हमारे सामने आया है। अगर ई चलानी की बात करें तो इसको लेकर काफी ज्यादा सवाल भी जो है खड़े हो रहे हैं। हालांकि बहुत से मैजिस्ट्रेट द्वारा कोर्ट से भी जो ट्रैफिक अधिकारियों को ये फटकार लगाई है कि अगर जिसका चालान काटा जाए उसी को जो है ये इसकी कॉपी जानी चाहिए। आज हमारे पास एक मामला आया है, चालान जो है जो काटा गया है, जिसमें जो ई चलानिंग के थ्रू एक व्यक्ति को जो मैसेज आता है, उसमें जो चालान की कॉपी आती है, उनका उनके पास स्कूटी है, लेकिन चालान जो है बाइक का फोटो जो उस पे है वो बाइक की है और चालान उनको स्कूटी का उनके घर आ गया है। हालांकि मामला जो जम्मू का है, जम्मू में ट्रैफिक कर्मचारियों द्वारा ये फोटो ली गई, ई जो कैमरे जो वहां पर लगाए गए हैं उसमें फोटो आती है, लेकिन उसके बावजूद चालान जो उधमपुर में एक व्यक्ति हैं उनकी स्कूटी का उनके घर पे पहुंच जाता है। हालांकि वो सुबह मॉर्निंग में जब उन्होंने अपना फोन ओपन किया तो उनको ये लगा कि गाड़ी मेरी घर में है, कहीं गई भी नहीं, और उसके बावजूद भी जो है चालान मुझे आ गया है। उन्होंने हमारे साथ संपर्क किया, हमने जानने की कोशिश की। ये कॉपी इस वक्त हमारे पास जो हाथ में है, ये चालान की कॉपी है। इसमें साफ तौर पर जो लिखा गया है, इनकी स्कूटी का नंबर है J K fourteen F four two four nine, जिनको ये चालान आया है। लेकिन आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें जो गाड़ी जो ई चलानिंग के थ्रू जो फोटो में दिखाई गई है, ये एक बाइक है, पल्सर बाइक है, जिसका जो नंबर की बात करें तो नंबर इसका नाइन टू फोर नाइन है। हालांकि इसके अलावा आगे भी ऐसी बहुत सी खबरें जो है सामने आती हैं। नंबर की बात करें J K fourteen F nine two four nine है उसका, लेकिन चालान जो है J K fourteen F four two four nine वाले को आ गया है। अब यहां पर ये गलती जो है कैमरे ने नहीं की है, कैमरे ने प्रॉपर क्लिक किया है, सामने दिख रहा है पल्सर बाइक है, इस पे जो वायलेशन करता हुआ व्यक्ति जा रहा है उसको चालान आया है। लेकिन जो ट्रैफिक कर्मचारी जो इसको मॉनिटर कर रहे हैं, जो इसको प्रॉपर तरीके से देख रहे हैं कि जब जो चालान, आखिर इसको पूरा प्रॉपर चेक करना चाहिए गाड़ी का नंबर क्या है, इससे क्या होगा, एक अलग सा मैसेज जो है पब्लिक में जाएगा, जिससे जो है लोगों को ये लगेगा कि चालान किसी का कटा और जो है पैसे किसी और को भरने पड़े। हालांकि हमारे अधिकारियों से बात हुई, उन्होंने कहा कि इसको करेक्ट कर दिया जाएगा, लेकिन आखिर अब ही क्यों करेक्ट किया जाएगा, पहले इसमें ऐसी गलती क्यों? जिनको ये चालान हुआ है वो हमारे साथ जहां पर मौजूद है, उनसे करेंगे बात। सर क्या कहेंगे जी, जब आपको चालान की कॉपी आई, क्या कहना चाहोगे?
सर जैसे मैं सुबह उठा ग्यारह बजे तो मैंने देखा कि मुझे मैसेज आया हुआ ई चलानी।
तो सबसे पहले मेरा ध्यान यही गया कि मेरी स्कूटी चोरी हो गई है, क्योंकि मैं दो दिन से बाहर ही निकला, स्कूटी मैंने निकाली नहीं। तो इस ई चलानी का मतलब है कि मैंने सोचा कि कोई मेरी स्कूटी लेके जा रहा होगा, पक्का चालान हो गया। तो देखा, बाहर जाके देखा तो गाड़ी मेरी स्कूटी मेरे पास ही घर में के बाहर ही खड़ी थी। तो उसके बाद मैंने सोचा यार मैं तो दो दिन से गया नहीं स्कूटी लेकर, तो चालान कैसे आ गया? तो उसके बाद फिर भी मैंने जब मैंने चालान ओपन किया इसकी वेबसाइट पे जाके, तो जब मैंने इसका फोटो क्लिक किया तो इसमें ये फोटो साफ साफ दिख रहा है कि ये पल्सर गाड़ी दिख रही है और कोई और बैठा हुआ है, और ये इसमें फोटो भी सामने सामने दिखाई दे रहा है। मुझे लग रहा है शायद जो इधर जो चालान की कॉपी क्रिएट कर रहे हैं, जो बना रहे हैं, शायद मुझे लग रहा है कुछ एज ज़्यादा हो गई है, मुझे लग रहा है क्योंकि जो साठ साल की जो एज कर दी है ना इन्होंने, तो उससे मुझे लग रहा है बूढ़े आदमी है कोई, बूढ़े आदमी का जिसकी आंखें को थोड़ी कमजोर हैं। तो मैं चाहता हूँ कि इन लोगों को जिनसे पढ़ा नहीं जाता है, साफ साफ अंधा भी पढ़ता है, ये देखो इतना बड़ा बड़ा दिख रहा है, अगर पढ़ा जा रहा है, साफ साफ पढ़ा जा रहा है, तो इन्होंने गलत चालान कैसे भेज दिया। उसके बाद में मैंने डीआईजी Traffic Jammu को फोन किया, इनका जो कस्टमर केयर का नंबर है, कहने का मतलब सुबह से लेकर ग्यारह बजे से लेकर अभी शाम तक मैं दस लोगों से पूरा दिन मेरा बर्बाद हो गया, दस लोगों से मैंने कंटेक्ट कर दिया, तो कहाँ जाना है। तो लास्ट में फिर आ जाके फिर मुझे मीडिया का सहारा लेना पड़ा, क्योंकि मीडिया ही ऐसा एक स्तंभ है जहां आप जाओगे आपकी बात सुनी जाएगी, उस पर एक्शन भी होगा। तो कहने का मतलब है कि कस्टमर केयर को बोला, बोलते हैं जी आप कंप्लेन कर दो, डीआईजी ऑफिस ट्रैफिक में फ़ोन किया, बोलते हैं जी मेल कर दो। भाई मेल भी कर दी, सब कुछ कर दिया, अभी तक मेरा चालान जैसा का वैसे ही है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि ऑनलाइन बहुत अच्छा काम है, बहुत ही अच्छी स्कीमें हैं जो ऑनलाइन हो जाती हैं, मगर ऑनलाइन का ये भी मिसयूज ना हो, ताकि गलत लोगों को जो भी काम करें कोई तरीके से करें, जो भी चालान जिसका भी बनता है तो प्रॉपर तरीके से उसी को जाए जिसका जो वायलेशन करता है।
तो ये थे केवल कुमार जी, जिनको ये चालान जो है यहाँ पर अगर इनके इनके पास स्कूटी है, इनको मॉर्निंग में ये चालान की कॉपी आ गई। जब इन्होंने थोड़ी जांच पड़ताल की तो कहीं जाके पता चला कि ये बाइक को चालान हुआ है, बाइक है उसको चालान हुआ है, इनको नहीं हुआ है। हालांकि आम पब्लिक की अगर बात करें, बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको चालान कॉपी आती होगी, वो पे कर देते होंगे, चेक भी नहीं करते होंगे। हालांकि अगर चेक करने की बात आए तो इसमें जो है हरासमेंट कहीं ना कहीं पब्लिक को हो रही है। जो भी ट्रैफिक कर्मचारी है वो ध्यान से अपनी ड्यूटी करे। अगर ई चलानिंग वाली सुविधा आपको दी गई है, कोई भी वायलेशन करेगा तो कैमरे में कैद हो जाएगा, क्योंकि सीसीटीवी कैमरास जो है जम्मू में हर जगह लगे हैं। उधमपुर में भी जो है अब आधुनिक तरीके से कार्य किया जा रहा है। ट्रैफिक कर्मचारियों द्वारा एक गाड़ी जो है रखी गई है जिसमें तमाम वो फोटो लेती है, उसके ई चलानिंग जो है स्टार्ट हो गई है। लेकिन ये वाकया जो है जम्मू का था, जो चालान जो जम्मू में कटता है और कॉपी जो है उधमपुर के व्यक्ति को आती है, अगर ये कहीं अप्रोच नहीं करते तो इनको या तो पे करना पड़ता, या इनकी गाड़ी ब्लैक लिस्ट हो, हो सकती थी, या इनको जम्मू जाकर इसको करेक्शन करवानी पड़ती थी। हालांकि इनको चक्कर काटने पड़ने थे। अगर साफ तौर पर करें तो कहीं ना कहीं हरासमेंट जो है आम लोगों को इसकी वजह से हो रही है। ये पहला मामला नहीं है, ऐसे कई मामले पहले भी आ चुके हैं। हालांकि बात करें तो बहुत से कोर्टों ने जो है, कोर्टों के जजों ने ट्रैफिक कर्मचारियों को फटकार लगाई है कि अगर आप इस, अगर ई-चलानिंग है तो उसका कार्य बिल्कुल सही ढंग से करें। फिलहाल आप देखते रहिए अर्ली टाइम्स। अर्ली टाइम्स के लिए अश्विनी शर्मा की रिपोर्ट।